हेलो बच्चों, let's read this question. The question says point mutation induced by first one is adenine, second one is guanine, third one is 3 cytosine and last one is bromouracil. तो इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कि पॉइंट म्यूटेशन जो है किसकी वजह से इंड्यूस हो सकता है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सबसे पहले बात करते हैं इस क्वेश्चन में की कॉन्सेप्ट की। की कॉन्सेप्ट जो है इस क्वेश्चन में हो जाएगा पॉइंट म्यूटेशन। पॉइंट म्यूटेशन की अगर हम बात करें तो ये क्या होता है, पॉइंट म्यूटेशन जो होती है एक टाइप होती है ऑफ जेनेटिक म्यूटेशन की। किसकी? जेनेटिक म्यूटेशन की, जहाँ पे देखा जाता है कि single nucleotide, single nucleo, nucleotide base जो होती है, बेस जो होती है इन डीएनए चेंज्ड होती है। क्या होती है ये? चेंज्ड होती है, डीएनए चेंज्ड होती है। और ये जो अल्टरेशन हो सकता है can occur through various mechanism. ये चेंजेस कैसे हो सकती है? यहाँ पे पहला हो सकता है कि रीजन पहला हो सकता है कि यहाँ सब्स्टिट्यूशन हो सकता है। क्या हो सकता है? सब्स्टिट्यूशन हो सकता है। सब्स्टिट्यूशन यानी कि यहाँ पे एक बेस जो होगा, वन बेस जो है रिप्लेस हो जाएगा, वन बेस जो है क्या हो जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा, रिप्लेस्ड बाय अदर, या कह सकते हैं अनदर। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल के लिए बात करें, एडेनिन जो है यहाँ पे रिप्लेस हो सकता है किसके साथ, ग्वानिन। अब यहाँ पे दूसरा रीजन ये हो सकता है इंसर्शन। क्या हो सकता है इसमें? दूसरा रीजन हो सकता है पॉइंट म्यूटेशन का इंसर्शन। या इंसर्शन में अगर हम बात करें तो इसमें एक्स्ट्रा इंसर्शन में यहाँ पे बात करें इंसर्शन में तो क्या होता है, एक्स्ट्रा न्यूक्लियोटाइड जो है ऐड हो जाता है। क्या हो जाता है इसमें? एक्स्ट्रा जो है न्यूक्लियो, न्यूक्लियोटाइड जो है is added into the DNA sequence. अब यहाँ पे थर्ड यहाँ पे और जो है रीजन हो सकता है डिलीशन। डिलीशन में अगर हम यहाँ पे बात करें न्यूक्लियोटाइड हो सकता है, यहाँ पे क्या हो सकता है, रिमूव्ड हो सकता है, रिमूव्ड हो सकता है कहाँ से, डीएनए सीक्वेंस से। तो ये जो है रीजंस होते हैं किसके, पॉइंट म्यूटेशन होने के। अब यहाँ पे हमें पूछा गया है कि point mutation induced by, point mutation जो होती है वो यहाँ पे इंड्यूस्ड होती है ब्रोमोयूरेसिल से। ये इंड्यूस्ड होती है किससे, ब्रोमो, ब्रोमो, ब्रोमोयूरेसिल से। ब्रोमोयूरेसिल जो होती है एक म्यूटाजेनिक कंपाउंड होता है। क्या होता है, एक म्यूटाजेनिक जो है कंपाउंड होता है जो इंड्यूस कर सकता है, क्या कर सकता है, इंड्यूस कर सकता है पॉइंट म्यूटेशन को। पॉइंट म्यूटेशन को क्या कर सकता है, ये इंड्यूस कर सकता है बाय सब्सटीट्यूटिंग फॉर थाइमिन।
Substituting for thymine in DNA. इससे क्या होगा? Leading to transition between adenine and guanine. इसमें ट्रांजिशन हो जाएगा किसके बीच में? Adenine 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 and guanine के बीच में। तो यहाँ पे हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि पॉइंट म्यूटेशन इंड्यूस्ड बाय, तो ये होगा ब्रोमोयूरेसिल। तो ऑप्शन में देखते हैं, पहला है एडेनिन, तो ये क्या हो जाएगा? गलत। दूसरा है ग्वानिन, अगेन गलत होगा। तीसरा है थ्री साइटोसिन, ये भी क्या होगा? लास्ट दे रखा है ब्रोमोयूरेसिल, जो इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? Answer. So the right answer of this question is option D. Hope you understood it well. Best of luck.